बंसी वाले की गिर्पा हो गई है गाइस तो आज है जन्मस्ट मी का त्योहार और पुजाबाट करके पेल्कुल और आज लिए तो बारिश होना तो लाजमी है और बहुत तेज बारिश होड़ी मुद्ला अच्छी वाली बारिश होड़ी बहुत तेज तो यह बहुत अच्छा तो है अभी यह ले तो ठीक है लेकिन जो मंदिरों में जो प्रोग्राम रखे हैं और जिसना अभी लाला के जनम का जो समा रहो होते हैं जितने वी उन्हें थोड़ा सा जो है इसने उनके लिए अच्छा नहीं है जाकर तो लीला प्रभूल भी और कोई कठा ही खा लेंगा है ना कि टाइम हो गया ज्यादा सवा गया रहा तो हो गया है तो लंच के त्यारी करते हैं हां तो गाइस मैं आगे और थोड़े-खड़े में बस यह खीर बनाई है खीर लगवग अभी टाइम लगए 15-20 में हो जाएगी त्यार ठीक है यह खीर है इसके लिए ड्राइफूट मैंने यह देखो भिगा रखे हैं यहां पर कल्चु भी हैं कल्चु भीगानी की जोड़तनी है और यह दोपायर के लिए चामल जो है विगा रखे हैं और दाल मेरी बन गी है सिरफ चीरे का छूंका लगा के और टमाटर और अधरक टालाइस में बस और कुछ नहीं रहा है तो बस आज का खाना यह यह और रात के लिए मैंने देखो छूले भी विगा दिया है काले चने बनाएंगे रात को हां तो गाईस आज जनमस्तमी और यह देखो पुष्पा ने बरतर ले रखा है तो यह जारी है कहां मंदर जारी है दृष्टी और यह जा रहा है सब्सक्राइब जो जा तुस्टी तो यह जारी है स्वाभी और देखो चलो जाओ तुस्टी पिर रात को मैं सब्ची हब्ची क्या चने बना कर रख दो आज ना ना लिए और और फिर से वाऊ पिमारी हो लिए त्टे अच्छ ठीक उसकता है तो कि अच्छी होगे घर के लिए भी ले लियो क्या होगा है अब यह जा रहे हैं मंदिर अजी दो आ गया हूं जी देखो कहां किचन में और तेल रख दिया मैंने अधरक और टमाटर कटे हुए हैं और यह देखो यह प्रेशर करके चने सेट कर लिए मैंने और बस चनों को लगाना दड़का जीरा रख लिया है यह जीरे का डपा है मेरा इसमें जीरा है जीरे का लगाए और हमारे चनियों गएंगे तो वाइस यह आगे मंदिर से आज जन्मस्चिमी का दिन है और बहुत इस स्कूल मं चाही स्ट्रीम में और News यह बहुत है और राहत की यह बहुत बड़ा चीज होती कि अ MATकी बनसी वाले की कर पाउगी है तो मैं ऐसे करता ओं प्रिफाला पने चनों पर ध्यान दे लिए थोड़ा सा कि ने बनते हैं ठीक हूँ तो लोजी तो लएँ देखो Terbsa पूरी बनानी है तो पूरी बनाएंगे टोस्तों तो ये लेको डाल दिया मेने इसमें मसाला पक्या था आप जाल देए चनने और थोड़े से चनने जो हैं तो अ मैस्क कर लिया लिए बस इस तरह से इनको थोड़ा से दबा के और बस इस से थोड़ी सी तरी में स्टेश्ट आजाएगा बहुत अच्छा और इसको अच्छे से मिला लेते हैं और बस आप इसको एक सीटी लगाता हूं और उसके बाद हमारे छोले तयार होगे बिना प्याज और बिना लेस्न के टाइम हो गया है डिनर का और अब देखो य छोले और पोड़ी और छोले बहुत ही अच्छे बने में सब खा रहे हैं खाना और अब मैं भी खाता हूं और उसके बाद करूँगा एडिटिंग तो होप कि आज की वीडियो आपको पसंद आईगी वीडियो पसंद आईए तो लाइक कर देना चैनल पे नहीं है तो सब्स सब्सांद कर दो लाइक